हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा सात के हिंदी के ऐठ ग्रेड अभ्यास पुस्तक के पाठ ग्यारह को। इस पाठ का नाम है बच्चों वात्सल्य के पद। तो बिल्कुल भी देर न करते हुए चलते हैं बच्चों इस पाठ के प्रश्न उत्तरों की ओर। इस पाठ का प्रश्न क्रमांक एक है, कृष्ण बलराम को क्या कहकर बुलाते हैं? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा दाऊ। प्रश्न क्रमांक दो है, मोहन मुख रिस की ये बातें पंक्ति में अलंकार है। इस पंक्ति में अलंकार है बच्चों अनुप्रास। प्रश्न क्रमांक तीन है, बासल के पद पाठ में गोपिका के मन में क्या इच्छा है? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे, गोपिकाओं की इच्छा है कि बाल कृष्ण उनके घर पर आएँ और माखन चुरा कर खाएँ और उनके उनके माखन खाते हुए गोपिकाएँ उन्हें देखना चाहती हैं, ये इच्छा है। प्रश्न क्रमांक चार है, बलराम कृष्ण को क्या कहकर चिढ़ाते हैं? तो इसका उत्तर होगा, बलराम श्री कृष्ण से कहते हैं, तुम यशोदा मैया के सगे पुत्र नहीं हो, तुम्हें तो मोल लिया गया है। प्रश्न क्रमांक पाँच है, स्वामी स्वामी भक्त शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो इसका उत्तर होगा, लुकमान तो अपने मालिक का स्वामी भक्त है। प्रश्न क्रमांक छह है बच्चों, ये है वात्सल्य के पद पाठ में किस पंक्ति में कवि ने प्रभु को अंतर्यामी बताया है? तो इसका उत्तर होगा, सूरदास प्रभु अंतर्जामी ग्वालिनी मन की जानी। प्रश्न क्रमांक सात है, वात्सल्य के पद पाठ की किन पंक्तियों में यशोदा कृष्ण को श्रृंगार कर रही हैं? तो इसका उत्तर होगा, तेल लगाई लगाई के अंजन भौं बनाई बनाई डिठोनिया डाली हमेलनी हार निहारत भारत जो पुचकारत छौनई। प्रश्न क्रमांक आठ है, निम्नलिखित शब्दों के हिंदी मानक भाषा शब्दों में बदलिए। तो बच्चों जैसे माखन का हो जाएगा मक्खन, जुबती का हो जाएगा युक्ति, पुत का पूत का हो जाएगा पुत्र, तारी का हो जाएगा ताली, भौन का हो जाएगा भौं, जुग का हो जाएगा युग। नौ है बच्चों, ये है बासल के पाठ में जो पद आपको सबसे अच्छा लगा हो उसकी एक विशेषता बताते हुए पद को लिखिए। तो इसका उत्तर है बच्चों, निम्न पद में बलराम को चढ़ाते हैं, बलराम चढ़ाते हैं कृष्ण को, ठीक है। तो यहाँ पर देखें बच्चों, गोरे नंद यशोदा गोरी तुम कत श्याम शरीर, तारी दे दे हसत ग्वाल सब सीखे देत बलवीर। हम्म?
और यहाँ पर प्रश्न क्रमांक दस है, गोरे नंद यशोदा गोरी तुम कत श्याम शरीर, हतारी दे दे हसत ग्वाल सब सीख है दे बलवीर। इस पंक्ति का अपने भाव स्पष्ट करना है बच्चों। तो इसका उत्तर हुआ, इन पंक्तियों में श्री कृष्ण जी भाई बलराम की शिकायत करते हुए कहते हैं कि मैया, बलराम मुझसे कहते हैं कि नंद बाबा गोरे हैं, यशोदा मैया गोरी हैं, पर तुम काले क्यों हो? इस बात पर सभी ग्वाले मुझ पर हँसते हैं, उन्हें ये सारी सीख भाई बलराम देते हैं। तो बच्चों ये यहाँ तक, इस जगह तक प्रश्न है, इस जगह तक आप लिख लीजिएगा, थोड़ी जगह कम थी इसलिए थोड़ा ये ऐसा हो गया है। प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, ये है रसों के नाम एवं स्थायी भाव लिखिए। तो यहाँ पर बच्चों मैंने रस का नाम और इस जगह पर स्थायी भाव, फिर इस जगह पर रस का नाम और यहाँ पर स्थायी भाव लिखा है। जैसे पहला है श्रृंगार, श्रृंगार का हो जाएगा रति, हास्य, हास्य का हास, करुण का शोक, वीर का उत्साह, अद्भुत का आश्चर्य, भयानक का भय, रौद्र का क्रोध, बीभत्स का जुगुप्स, शांत का निर्वेद और वात्सल्य का रति और भक्ति का अनुराग। इस तरीके से आप ये रस, रसों के नाम और स्थायी भाव लिख सकते हैं बच्चों। प्रश्न क्रमांक बारह है, वात्सल्य के पद में कृष्ण के बालपन का वर्णन किया गया है, आप श्री कृष्ण के बारे में क्या जानते हैं लिखिए। तो इसका उत्तर है, श्री कृष्ण नंद बाबा और यशोदा मैया के पुत्र हैं। उनके भाई का नाम बलराम था। श्री कृष्ण बचपन में बहुत नटखट थे, वे बहुत अच्छी बांसुरी बजाते थे। बड़े होकर वे बहुत ही पराक्रमी हुए। उन्होंने अपने अधर्मी मामा कंस का वध किया था। तो बच्चों इसी प्रश्न के उत्तर के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I think ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है बच्चों तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।